Hello friends, Beenam's Official में आपका स्वागत है। आज हम बिल्कुल पुराने तरह से जैसे हमारे गांव वगैरह में बनता है उस तरह से हम आपको दाल पूड़ी बनाना बताएंगे और ये बहुत ही अच्छे से बन के तैयार होगा। इसको बनाने के लिए है हम दो चम्मच घी लिए हैं, उसमें जीरा और तीन से चार सूखी लाल मिर्च डाल लेंगे। जब ये चटकने लगेगा तो इसमें हम दाल को हम एक घंटा पहले भिंगा के रख लिए थे, उसको छान लिए हैं, उसको डाल देंगे। फिर हल्दी थोड़ी सी और फिर स्वाद के अनुसार नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये वाली दाल पूड़ी इतनी टेस्टी बन के तैयार होगी। दो से तीन चम्मच पानी डाल लेंगे, पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे। दाल का पाउडर जब हमें बिल्कुल सूखा तैयार करेंगे तभी हमारी पूड़ी बनाते समय बिल्कुल ना चटकेगी ना फूटेगी, बिल्कुल बिना फूटे एकदम परफेक्ट पूड़ी आपकी तैयार होगी। ये दाल देखिए, इसको बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, इतना गलाना है कि बस आराम से मिक्सी में इसका फाइन पाउडर बन जाए। अब देखिए ये इतना अच्छे से हम बिल्कुल बहुत कड़ा रखे हैं। जैसे कुकर में सीटी लगा लेने के बाद हमारा दाल बहुत मैसी हो जाता है, फिर उसका इस तरह का पाउडर नहीं बन पाता है और इसीलिए उसकी पूड़ियाँ फटना शुरू हो जाती हैं। इस तरह आप अगर बनाएंगे तो आपकी पूड़ी, एक भी पूड़ी कभी नहीं फटेगी। इसका आटा थोड़ा डो जो हम तैयार करते हैं उसको ध्यान रखना चाहिए, थोड़ा सॉफ्ट डो तैयार करें, काफ़ी सॉफ्ट, मतलब हम रोटी जो बनाते हैं उससे भी ज़्यादा सॉफ्ट डो चाहिए। और इससे पूड़ी बहुत ही लंबे टाइम तक बिल्कुल मुलायम रहती है और बहुत अच्छे से बेलते समय फटती भी नहीं है और अच्छे से बिल्कुल हम बेल पाते हैं आराम से इज़िली। देखिए कितना इजी है इसको बनाना। फटाफट हम लोई में थोड़ी सी फिलिंग डालेंगे और इसको दबा दबा के बेल लेंगे, बहुत प्रेशर नहीं देंगे बेलते समय। और इसको पहले हम तवा पे रोस्ट करेंगे, डायरेक्ट इसको डीप फ्राई नहीं करना है। इससे जब हमारी पूड़ी आधा सिक जाती है तो तलते समय इतना अच्छा आप देखिएगा खुद ही, अभी हम बताते जा रहे हैं, बहुत ही अच्छे से बिल्कुल तल के तैयार होगी पूड़ी हमारी। हम पहले सारी पूड़ियों को ऐसे ही सिंपल सा रोस्ट करके रख लिए हैं। जितनी भी पूड़ियाँ आपको बनानी हो एक बार में आप रोस्ट करके तैयार कर लीजिए। फिर उसके बाद जब खाने वाले बैठते हैं तो गर्मा गर्म इंस्टेंट इतनी फटाफट पूड़ी तैयार होगी कि क्या बताएं। और डालते ही कढ़ाई में बिल्कुल गुब्बारे की तरह फूल के रेडी हो जाएगी आपकी पूड़ी। और बहुत ही फटाफट, एक भी पूड़ी ऐसी नहीं है आपकी कि फूटेगी या फिर फूलेगी नहीं। देखिए आप खुद ही देख लीजिए कितना फटाफट तैयार होती जा रही है। और 10 से 15 मिनट में आप कम से कम 30-40 पूड़ियाँ तल लेंगे। इस तरह से अगर आप पहले से उसको रोस्ट करके रखेंगे हल्का हल्का, फिर इसको टिश्यू पेपर पे निकालते जा रहे हैं हम सारी पूड़ियों को कि एक्स्ट्रा ऑयल वगैरह उसमें आ जाए।
देखिए बिल्कुल सॉफ्ट, बिल्कुल एकदम पेपर जैसे सॉफ्ट होता है, उस तरह से हमारी पूड़ियाँ सारी बन के तैयार हो गई हैं। ये देखिए कितना सॉफ्ट बिल्कुल तैयार हुआ है। इसका दो ही ट्रिक है कि आप आटा बिल्कुल सॉफ्ट रखें और जो इसका डो तैयार किए आटे का बहुत ही सॉफ्ट चाहिए और इसमें जो फिलिंग किए हैं हम वो पाउडर फॉर्म में होना चाहिए। इन दोनों ही वजह से हमारी पूड़ी बिल्कुल सॉफ्ट बन के तैयार होती है। साथ में हम कद्दू की सब्ज़ी बनाए थे और खीर। इसकी रेसिपी हम अगले वीडियो में डालेंगे क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा हमारा, इसलिए हम फटाफट सर्व कर ले रहे हैं अभी इतना ही। और फेस्टिव आ गए हैं तो आप उसमें इस थाली को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। और हमारी खीर भी हम सर्व कर ले रहे हैं। अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे बहुत सारी अच्छी रेसिपीज़ के लिए बेल आइकन को ऑन रखिएगा कि फटाफट आपको पता चल जाए कि मैंने आगे कौन सी रेसिपी बनाई है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट खीर, सब्जी और पूड़ी का कॉम्बो तैयार हो गया है। अब बिल्कुल आप खाने के लिए रेडी हैं। Thank you for watching.